आप हाइःए है फरेंड्स वैलकम वैंक टो माये यूटेटिया भी कलासे तो दोस्तों आइज अपने ग्री ग्राम्घ अपनी क्रॉप है फल उसके बारे में पढ़ेंगे, green gram को अपने मुंग भी कह देते हैं, तो green gram crop ऐइचे बारे में complex study करेंगे, वेशन इसमें क्या है कि 2-3 main questions होते हैं, जो बार-बार आते हैं, लेकिन अपने इसको अच्छे से details से पढ़ेंगे, ठीके दस्तों, video को start करते हैं, तो सबसे पहले अपने देखते हैं कि green gram का जो botanical name है जिसको अपने वानस्पतिक नाम कहते हैं ठीक है तो इसका जो botanical name हो है विगना radiator क्या है विगना radiator ठीक है फिर next आता है अपना question की family जो है green gram की जो family है जिसको अपने हिंदी में कुल कहते हैं ठीक है तो green gram की जो family वो है leguminacy ठीक है leguminacy या इसको अपने फबेसी भी कह सकते हैं ठीक है फिर next है chromosome number तो chromosome नमबर इसमें two number 42 कितना है two number 42 ठीक है अपने green gram को और कौन-कौन से नाम से जानते हैं फिर next अपना question होता है जो green gram इसका 30 तो आपका अंसर होगा इंडिया ठीक है फिर next question है कि protein इन कि green gram में किते percent protein होती है 24% इसमें protein होती है ठीक है दोस्तों फिर next है कि fate fate की बात करें तो 1.3% इसमें fate होती है अगर अपने carbohydrate की बात करें तो 59% और green gram एक self-pollinated group है ठीक है तो दोस्तों इसमें यह जो फेट है carbohydrate है इसमें यह तो बहुत कम question put up होते है ठीक है लेकिन यह जो अपने protein है यह पूछ ले जाता है बहुत बार ठीक है कि green gram की protein मैं green gram में किता percent protein होता है तो आपको याद करना है 24 परसेंट ठीक है दोस्तों फिर नेक्स्ट एक inflorescence यानि कि जो green gram crop है इसका inflorescence तो अपने इसके inflorescence को कहता है तो यानि कि जो जाते है तो यानि कि जो जाते है तो वह सुबह जब जाते है ठीक है अंकूरन हो जाता है तो उसमें विटामीन सी होता है ठीक है मूंग का जो fruit होता है उसको अपने pot कहते हैं और soil की बात करें तो मूंग की crop को जो soil जी है वो loamy to sandy loam ठीक है climate की बात करें तो hot climate tolerant कर जाती है ये drought को creep crop है ये sawing depth की बात करें तो four to six centimeter इसके लिए sawing depth की हावसिता होती है ठीक है दस्तों फिर next is sawing time sawing time आपको पता है खरीब crop है तो उसलिए पने जून जुलाई के अंदर इसकी sawing कर देते हैं फिर next बढ़ते है इसमें seed rate, seed rate की बात करें तो इसमें रभी के लिए अलग होती है खरीफ के लिए अलग होती है तो खरीफ के लिए इसमें जो seed rate होती है वो होती है बारा से पंदरा केजी पर हेक्टर रभी crop के लिए इसमें जो seed rate होती है वो होती है 20 केजी पर हेक्टर ठीक है फिर next is spacing जिसक दो 10 cm इसकी जो spacing होती है green gram crop की ठिक है फिर अपने बात करता है इसमें उपज कि जो इल्ड होती है वह कितीन होती है कि इसकी लगब कवारा से पंद्रा कोटल पर है इसमें इसकी उपज होती है green gram फिर अपने नेक्स्ट बात करते हैं जो ग्रीन ग्राम के इंदर कौन सी वराइटी होती है यहां कौन कौन सी कल्टिवार्स जिसको कह सकते हैं अपने किसमें कह सकते हैं जिसके कुछ important varieties है जो मैंने लिखी है यहां पर तो इसमें फस्ट है वर्सा जो 55-60 दिन के अंदर त्यार हो जाती है इसके बाद में पूसा विशाल 65-70 दिन के अंदर त्यार हो जाती है उसके बाद मोति है जिसको दूसरा नाम है जिसका पीडियम 54 ठीक है दोस्तों उसके बाद में इसमें और भी है जैसे गंगोत्री है जमनोत्री है ठीक है और यह इसकी most important जो वर्याइटी जो आर एमजी 344 और आर एमजी 400 बान में ठीक है इसका आपको दियान रखना है फिर next है एक वर्याइटी और आती है जो आपने सुनी भी पूसा भी सखी यानि इसका दूसरा नाम जो है पूसा भाइसा की का टाइप चुमालिस क्या है टाइप चुमालिस इस वर्याइटी की यह जो खासिए यह कि यह अपने जो सुगर केंड़ रॉप कर सकते हैं ठीक है यह कॉशन पूछ ले जाता है बहुत बार आया भी वेड कंट्रोल है कि सगरते हैं तो मैंने आपको पहले भी बहुत पलसे बगहरा पड़ा दिये तो इसमें मॉस्ट लिक्या होता है इसमें यह जो वीड कंट्रोल होता है वीड भी सहमी होता है तो आप इमेज जाता है पर बास अलीन है यापको याद रखना है ठीक है डिजिज लगती है ठीके दोस्तों ये ग्रीन ग्राम क्रॉप थी अपनी छोटी सी क्रॉप थी जो मैन मैन कॉसंद है वो मैंने आपको बता दिये ठीके दोस्तों मिलता है नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई